हेलो एवरीवन, राधे राधे, स्वागत करती हूँ आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल पे। तो चलिए करते हैं आज के वीडियो को स्टार्ट। तो यहाँ पे देखिए मैं एक ब्लाउज का कपड़ा ली हूँ, उसमें से जितना मुझे ज़रूरत था उतना कट करके रख ली हूँ और उसी के नाप का यहाँ पे एक पुराने साड़ी का आजकल आप देख रहे होंगे, इसी कपड़े का मैं लाइनिंग के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ। तो उसी साड़ी में से बचा हुआ पीस था उसको मैं लाइनिंग के लिए इस्तेमाल कर रही हूँ और सेम मेजरमेंट के चावल के कट्टे का कट कर ली हूँ। तो तीन पीस यहाँ पे कट हो चुके हैं। तो सबसे पहले नीचे मैं बिछाई हूँ लाइनिंग के लिए साड़ी का कपड़ा, उसके बाद जो चावल की बोरी है उसको बिछा करके और उसके ऊपर सबसे मेन कपड़ा यानी कि जो ब्लाउज का कपड़ा है उसको बिछा दी हूँ। तीनों कपड़े को बराबर करके बिछा लेना है और बराबर करके बिछाने के बाद इसको थोड़े थोड़े दूर पे पिन लगा करके पिन अप कर लेंगे ताकि जब सिलाई लगाएं तो कपड़ा इधर उधर बिल्कुल भी ना सरके और इकट्ठा अच्छे से सिलाई लग जाए। जो भी मेरे चैनल पे न्यू है गाइस, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, आप लोगों से रिक्वेस्ट है। मैं देखी हूँ काफ़ी ऐसे लोग वीडियो देखते हैं, बहुत सारे जो बिना सब्सक्राइब किए ही देखते हैं, तो प्लीज़ आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा करके ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा ताकि जितना भी वीडियो मैं डालूँ उसका सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए। अब ये देखिए गाइस, ये इसके ऊपर मैं सीधी सीधी सिलाई लगा करके कपड़े को क्विल्ट करके रेडी कर ली हूँ। अब इसका मेजरमेंट मैं आपको बता देती हूँ। तो देखिए इस तरीके से है ये अट्ठारह इंच और एक तरह से है ये तीस इंच, यानी कि तीस बाई अठारह इंच का क्विल्टिंग पीस लेना है। क्विल्टेड पीस रेडी किया हुआ हम ले लेंगे, बस एक ही पीस हमें लेना है और उसी के साथ हमें लेनी है तनी स्ट्रिप ले लेनी है। इसको भी मैं कपड़े से ही, मेन कपड़े से जो ब्लाउज का कपड़ा है उसी से बना करके रेडी की हूँ। इसकी लंबाई बीस इंच है और बनने के बाद इसकी चौड़ाई वन इंच है। अगर आप चाहें तो जो रेडीमेड स्ट्रिप आती है उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। चलिए बनाना शुरू करते हैं, सारी तैयारी हो चुकी है। अब दोनों साइड से छः इंच पे मार्किंग करनी है स्ट्रिप लगाने के लिए, दोनों साइड से किनारे से, ये देखिए दोनों साइड से मैं छः इंच पे मार्किंग कर दी हूँ और मार्किंग के ऊपर ही स्ट्रिप को रखना है और सिलाई लगा करके इसको अटैच कर लेना है। दूसरी साइड भी सेम तरीके से दोनों साइड से छः छः इंच पे मार्किंग करके रेडी कर लेना है। और ये देखिए गाइस, दोनों साइड पे स्ट्रिप लग करके रेडी हो चुका है। अब इसको रखते हैं साइड में और इसी के साथ हमें लेनी है एक और कपड़े का छोटा सा पीस। उसको क्विल्ट नहीं करना है, बस कपड़े का ही पीस लेना है। तो ये देखिए कपड़े का एक मैं पीस ली हूँ, ये सूट में से बचे हुए कपड़े का एक छोटा सा टुकड़ा है। इसकी लंबाई रखना है फोर्टीन इंच, इसकी लंबाई रखेंगे और चौड़ाई रखेंगे सेवन इंच। तो फोर्टीन बाई सेवन का एक कपड़े का टुकड़ा लेना है और एक साइड से देखिए लंबाई वाले साइड से थ्री इंच पे मार्किंग करके इसको कट कर लेना है। कट करने के बाद इसी के ऊपर हम जिप लगा देंगे। ये देखिए इसी के नाप का हमें जिप को भी कट करके ले लेना है।
तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे मैं जिप को कट कर ली हूँ। जिप का सीधा वाला पार्ट अंदर के साइड रखना है और इसके ऊपर किनारे पे सीधी सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद पलट करके और इसके ऊपर फिर से हम एक टॉप की सिलाई लगा देंगे और इसी तरीके से देखिए यहाँ पे जिप लग करके रेडी हो चुका है। दोनों साइड से मैं टॉप की सिलाई लगा दी हूँ ताकि जो भी कपड़े का एक्स्ट्रा पार्ट है वो दब जाए इसमें सिलाई में। अब इसके अंदर हमें रनर डाल करके रेडी कर लेना है। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे चैन लग करके रेडी हो चुका है। अब चैन लगने के बाद इसको क्या करना है कि हमें डबल में फोल्ड कर लेना है। ये देखिए इस तरीके से हम डबल में फोल्ड कर लेंगे और डबल में फोल्ड करने के बाद दोनों साइड से सीधी सीधी सिलाई लगा करके अटैच कर देना है। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे दोनों साइड सिलाई लगा करके मैं अटैच कर दी हूँ। अब जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा निकल रहा है उसको कट करके हटा देना है। तो cutting भी हो चुकी है। अब इसको अटैच कैसे करना है, तो सबसे पहले इसको पलट करके हम सीधा कर लेंगे। अभी ये उल्टा है, इसको पलट करके सीधा कर लेंगे। जो भी इसका कॉर्नर जो नीचे का है उस कॉर्नर को अच्छे से हम निकाल लेंगे। तो ये देखिएगा इस, इस तरीके से ये कुछ इसका लुक आएगा। एक पैकेट बन करके ये रेडी हो जाएगा। अब इसको अच्छे से सेट करना है कॉर्नर निकालने के बाद, और इस तरीके से पकड़ेंगे और बीच में सेंटर में एक छोटा सा कट लगा देना है। तो ये देखिए इस तरीके से मैं एक सेंटर में छोटा सा कट लगाई हूँ। अब सबसे बड़ा वाला जो पीस है उसको लेना है और उसका भी सेंटर मार्किंग कर लेना है। इस तरीके से डबल में फोल्ड करके रखेंगे और सेंटर पे छोटा सा ये कट लगा दें। आप चाहे तो चौक से मार्किंग कर दें। तो ये देखिएगा इस यहाँ पे कट लग चुका है। अब इसको उल्टे साइड से हमें अटैच करना है। उल्टा साइड रखेंगे ऊपर और इसी के ऊपर जो जिप वाला भाग है यानी कि जो चैन है वो बाहर के साइड ही रहेगा, यानी कि ऊपर के साइड रहेगा। और इसके ऊपर सेंटर से सेंटर मिलाते हुए सीधी सिलाई लगा करके देखिए यहाँ पे मैं अटैच कर ली हूँ। और इसके अंदर एक पैकेट है और सीधी सिलाई लगा के अटैच हो चुका है। अब हमें लेनी है एक पट्टी जिसकी लंबाई रहेगी अठारह इंच और चौड़ाई रहेगी दो इंच। दो से ढाई इंच की पट्टी लें और इसके ऊपर सीधा वाला पार्ट दोनों का आमने सामने रखते हुए सीधी सिलाई लगाएंगे। दोनों साइड इसी तरीके से हमें पट्टी लगा करके रेडी कर लेना है। सीधी सिलाई लगाएंगे और फिर इसको पलटेंगे। ये देखिए यहाँ पे मैं सीधी सिलाई लगा दी हूँ और पलटना कैसे है ये दिखा देती हूँ। ये देखिए गाइस, इसको अंदर के साइड ले जाना है, दूसरे साइड इसको टर्न कर लेंगे और ऊपर से पूरा बराबर करते हुए और जो स्ट्रिप लगी हुई है उसको बाहर के साइड रखेंगे और एक पॉइंट जितना कपड़े को छोड़ते हुए और इसके ऊपर सीधी सिलाई लगा देंगे और जो तनी है उसको बाहर के साइड ही खींच करके हल्का सा खिंचाव देते हुए रखना है ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। और सेम तरीके से देखिए गाइस, दोनों दूसरे साइड भी हम सेम तरीके से लगा करके रेडी कर लेंगे और इस तरीके से पट्टी लग करके रेडी हो जाएगी। अब ये देखिए बहुत ही अच्छे से फिनिशिंग से यहाँ पे पट्टी लग गई है। अब इसको उल्टा करके रखने के बाद कुछ इस तरीके का इसमें कपड़ा दिखेगा तो उसको भी थोड़ा सा अंदर के साइड करके रखना है और इसके ऊपर सीधी सिलाई लगा देनी है। तो बहुत ही फिनिशिंग से पट्टी लग करके रेडी हो जाएगी।
इससे क्या होगा, कहीं भी कोई धागा नहीं निकलेगा और ना ही इसमें जो बोड़ी लगा हुआ है तो बोड़ी का भी धागा नहीं निकलेगा और जो तनी है वो भी काफ़ी मजबूत हो जाएगी। दोनों साइड में पट्टी लगा करके रेडी कर ली हूँ। पॉकेट वाले भी साइड सेम तरीके से ही लगानी है और दूसरी साइड भी सेम तरीके से लगानी है। अब देखिएगा इस पट्टी लगाने के बाद मैं इसको डबल में फोल्ड कर ली हूँ। इस तरीके से डबल में फोल्ड करके और पिन लगा ली हूँ। पिन लगाने के बाद नीचे से क्या करना है कि दो इंच पे मार्किंग करनी है दोनों साइड में। इस तरीके से टू इंच पे मार्किंग कर देंगे दोनों साइड में, डबल में फोल्ड करके ही लगाना है, ध्यान रखें, और उल्टे साइड से लगाना है। अब ये देखिए जहाँ से सेंटर पॉइंट है वहाँ से भी हम एक मार्किंग कर देंगे इसके ऊपर। अभी जो दो इंच पे मार्किंग हुआ है वहीं से हमें इस तरीके से अंदर के साइड फोल्ड कर लेना है, इस क्योंकि इसी का बेस बनेगा। और दो इंच जहाँ पे मार्किंग हुआ है बस वहीं तक हमें फोल्ड कर लेना है। नीचे वाले भाग को भी एकदम आमने सामने मिलाते हुए और जो भी एक्स्ट्रा आ रहा है उसको हम अंदर के साइड कर देंगे और सीधी सिलाई लगा देंगे। सेम तरीके से दूसरे साइड भी हमें करना है। ये देखिए जहाँ पे मार्किंग है उसको पकड़ना है इस तरीके से और सीधी सिलाई लगा देनी है। इसी तरीके से पकड़ते जाएंगे और सीधी सिलाई लगा करके रेडी कर लेना है। तो ये देखिए गाइस यहाँ पे मैं दोनों साइड में सिलाई लगा करके रेडी कर ली हूँ। तो सिलाई लग चुकी है। ये देखिए इस तरीके से इसका बेस बना हुआ है। अब पिन निकाल करके मैं आपको सीधा करके दिखाती हूँ इसको। अब पैकेट जो है वो अंदर के साइड आ रहा है। अब इस तरीके से इसको सीधा कर लेना है। उल्टा वाला पार्ट अंदर चला जाएगा और सीधा वाला पार्ट बाहर आ जाएगा। अब ये देखिए गाइस इस तरीके से ये सीधा हो चुका है और कितना अच्छा इसका बेस बन करके रेडी हो चुका है। सच बता रही हूँ काफी मजबूत ये bag बन करके रेडी हो चुका है। अंदर के साइड एक जीपर पैकेट दिया हुआ है और पूरा ओपन ही है। तो इसको आप shopping bag के लिए बहुत ही अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं मार्केट लेकर जाने के लिए। और कलर भी काफ़ी प्यारा लग रहा है और मजबूती बहुत ज़्यादा आई है और स्टोरेज भी काफ़ी ज़्यादा है, बहुत सारा सामान इसमें आ जाएगा। और जो इसकी स्ट्रिप लगी हुई है वो भी काफ़ी मजबूत है, तो कितना भी वजन हो जाएगा तो टूटेगा नहीं। और कुछ इस तरीके से इसका बेस बन करके रेडी हो गया है गाइस। तो कैसा लगा जरूर बताइएगा। Thank you, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।